ना। तो हम लोग लिखेंगे बाय चेंजिंग एंगल्स, यानी कि थीटा। और ध्यान रखना, ये जो हम लिख रहे हैं ना बाय चेंजिंग क्या चीज, यही है principles of AC main. AC जिसको बोलते हो कौन सा करंट, यहीं से तुमको म-, महसूस होगा कि देखो एसी अब आने वाला है, ठीक है। तो देखिए ध्यान से, सपोज करिए कि हमारे पास ये मैग्नेट है, ये कौन सा पोल है मैग्नेट का, नॉर्थ, और ये कौन सा पोल है, साउथ पोल है। और यहाँ पे एक कॉइल है, एक फ्रेम होगा मान ले, इस फ्रेम पे हमने क्या किया है, ऐसा फ्रेम है एक, और इस पे हमने बाँध दिया ऐसे तार को। अब इस पे लपेट देंगे हम वायर को इस फ्रेम पे ऐसे। इसका कै गो एरिया होगा बताइए, कै गो सिरा होगा इसका, दो गो सिरा होगा ना, बोलिए। अब इसमें आप जो भी लगाना है, गैल्वेनोमीटर लगा दीजिए, एमीटर लगा दीजिए, बॉल लगा दीजिए, कुछ भी लगा दीजिए। आप समझिएगा बात को ध्यान से आप लोग। इसमें इस फ्रेम में क्या कीजिए, एक इधर से सपोर्ट दे दीजिए और एक ऊपर भी सपोर्ट दे दीजिए। और यहाँ पे क्या लगा दिए हैं, ये सिंबल है बैरिंग का। क्या चीज़ का सिंबल है, इसको बोलते हैं बैरिंग। बैरिंग समझते हो ना, ये बैरिंग्स है जो फ्रीली क्या करता है, रोटेट करवाएगा, ठीक है। और ये शाफ्ट है और ये आपका कॉइल है। <clears throat> मतलब इसको हम क्या किए हैं, एक बेल्ट से ऐसे कनेक्ट कर दिए हैं और यहाँ पे एक मोटर लगा दिए हैं। क्या लगा दिए हैं, ये बताइए क्या लगा दिए हैं? मोटर। और मोटर से इसको क्या कर रहे हैं हम? रोटेट कर रहे हैं। तो ये भी क्या होगा, ऐसे ऐसे घूमेगा। तो सोचिए कि ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल है, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होगा कि नहीं होगा? किधर से किधर होगा? तो देखिए नॉर्थ से साउथ क्या है, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है। और ये सारे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस सरफेस से जा रहे होंगे। इस सरफेस का अपना एक एरिया होगा। बोलो भाई ये क्या है इसका? सरफेस के परपेंडिकुलर एरिया वेक्टर होता है ना। अरे मैग्नेटिक फील्ड और सरफेस के बीच का एंगल कितना मान लेते हैं, कितना मान लेते हैं? थीटा। तो मान लीजिए लेट कर लीजिए आप, है ना, लेट ए कॉइल, है ना, having surface area A is placed between uniform magnetic field. इसको यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में आपने क्या किया? Now coil जो है is rotated by some external mean. अब एक्सटर्नल मीन क्या है तुम्हारा? भाई तुम्हारा जो भी एक्सटर्नल मीन हो सकता है, जैसे जनरेटर जेनसेट में डीजल से घुमा घुमाते हो, नहीं, थर्मल पावर प्लांट में टरबाइन घुमाता है जनरेटर को, हाइड्रो पावर प्लांट में बहुत ऊंचा से पानी गिरता है और रोटर पे गिरता है ब्लेड पे, और ब्लेड घूमता है, उसके कारण उसे जनरेटर करने उस जनरेटर का शाफ्ट घूमता है, यानी ये, ये, तो उसके कारण क्या होगा, ये कॉइल घूमेगा, है ना। तो आप इसको कैसे भी आप घुमा सकते। मान लो साइकिल चला रहे हैं आप, साइकिल के पीछे ऐसा कॉइल लगा दीजिए मोटर, देखे होंगे बहुत सारा प्रोजेक्ट में, नहीं तो साइकिल से क्या जनरेट होगा, डायनेमो लगा देता है लोग, नहीं डायनेमो से करंट बनेगा, ये जब ये कॉइल घूमेगा तो करंट बनेगा और उसे आपका साइकिल का बॉल चला सकते हो। समझ में आए बात को? मतलब कहने का किसी भी तरीके से इस कॉइल को क्या करना है, मुझे रोटेट कराना है, तो इसकी कुछ स्पीड होगी ना घूमने की, इसकी एंगुलर स्पीड कितनी मान लेते हैं, ओमेगा। तो लेट कर लीजिए, लेट एज्यूम कर लो angular velocity, angular velocity of coil is कितना मान लें, ओमेगा। तो इसीलिए आप जान सकते हो थीटा बराबर क्या लिखते हो बताओ, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। यार एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, एंगुलर वेलोसिटी गुना, कोई दिक्कत है क्या इसमें? नहीं ना। एंगुलर वेलोसिटी अगर पता है तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हैं ना, theta is equal to omega into T. आप बताइए कि फ्लक्स थ्रू कॉइल कितना होगा, यहीं पे बताओ, flux through coil, flux through coil. Sir flux का फॉर्मूला तो आराम से जानते हैं हम लोग, बी डॉट ए, नहीं बी मैग्नेटिक फील्ड है, ए कौन वेक्टर है, एंगल कितना है यहाँ पे, तो थीटा, तो बताइए तो बी इंटू ए इंटू में ये क्या निकला, flux through coil, rate of change of flux तो निकाल ही सकते हैं, तो rate of change of flux, rate of change of क्या चीज, फ्लक्स, तो डी फाई बटा डी टी, सही है ना बउआ, डी फाई बटा डी टी। <clears throat> चल बता सर, बी रहने दीजिए, ए भी, ए भी रहने दीजिए, और इसका डिफरेंस कॉस का पहले थीटा के रिस्पेक्ट में होगा, कॉस का डिफरेंशिएशन पहले कितना तक कॉस का माइनस साइन थीटा, और थीटा का फिर कितना, अब ये सब तो आना चाहिए, ये सब तो इजी है, ये निकल गया रेट, तो कितना है भाई माइनस बी ए, यहां बगल में मैं लिख देता हूं, इसीलिए डी फाई बटा डी टी बराबर माइनस बाहर बी इंटू ए और डी थीटा बटे, इसको क्या लिखता हूं यहां पे ब्रैकेट में लिखता हूं, चूंकि डी थीटा बटे D T rate of change of angular displacement, rate of change of क्या होता है, होता है ना D x by D T भी होता है ना, तो D theta by D T क्या होगा, ओमेगा, ओमेगा क्या है इसका, एंगुलर स्पीड है, कोई दिक्कत, तो ये क्या निकल के आया मेरा rate of change of flux, तो E M F induced in the coil निकाल सकते हैं, तो बताइए तो फ्रॉम फैराडेज लॉ, इसलिए फ्रॉम कौन सा लॉ, फैराडेज लॉ है ना, EMF induced in the coil, EMF induced in the coil तो कितना पढ़ा है, माइनस ऑफ डी फाई बटा, तो माइनस और उसके जगह पर लिखो बी ए ओमेगा साइन, तो माइनस माइनस प्लस न हो, तो एप्सिलॉन ईएमएफ कितना आ गया, B A omega into sine, sine, ये हो गया EMF induced in the coil, EMF induced in the coil. कोई दिक्कत? चलिए इतना उसको उतार सकते हैं आप लोग।
तो अब देखो इधर हमने एप्सिलॉन के जगह पर लिखा बी ए इंटू ओमेगा, और यहाँ पे साइन कितना लिखा बताइए, साइन लिख सकते हैं, थीटा की जगह पर क्या होता है, हम चाहे तो इसको एक काम और लिख सकते हैं, epsilon is equal to epsilon naught sine omega T. सुनना ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूं, वेयर एप्सिलॉन नोट पता है क्या है, बी इंटू ए इंटू, ये मैक्सिमम ईएमएफ है, ये क्या है, मैक्सिमम ईएमएफ है, ठीक है। अब इसको समझाता हूं मैं क्या बताया हूं, क्या मैं ब-, बोला हूं। अगर ये टाइम ले लेगा और ये मान ले कि ईएमएफ इंड्यूस्ड हो रहा है, तो देख ग्राफ में ध्यान से, साइन की maximum, sine theta, theta sine की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, वन, और अगर साइन की वैल्यू वन हो जाएगी तो एप्सिलॉन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो जाएगी, बी ए ओमेगा, है ना। और अगर इसकी वैल्यू सबसे मिनिमम कितनी होती है, माइनस जीरो, माइनस वन, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस ऑफ बी ओमेगा। तो इसलिए मैंने लिखा है एप्सिलॉन नोट, इसको, इसको एक टर्म मान लिया, क्या चीज, एप्सिलॉन नॉट। ये कौन सा ईएमएफ है, तो तुम बोल सकते हो कि इसका जो ईएमएफ होगा मैक्सिमम और मिनिमम के बीच में फ्लक्चुएट करता रहेगा। बोले कैसे सर, तो ग्राफ में क्या लगा हुआ है, साइन, ग्राफ में क्या लगा हुआ है। तो अगर मैं ग्राफ बनाऊं तो मैं बोल सकता हूं सर ये देखिए हमारा एप्सिलॉन नोट की वैल्यू है और नीचे भी किसके वैल्यू है, किसका, माइनस एप्सिलॉन नोट का। अगर ग्राफ बनावे तो ऐसा ही ग्राफ बनेगा, होगा कि नहीं होगा, होगा ना। यानी कि इस जगह पे ईएमएफ सबसे ज्यादा, फिर ईएमएफ जीरो, फिर ईएमएफ निगेटिव, फिर ईएमएफ, यही ना ग्राफ है। ये ग्राफ हो गया epsilon is equal to epsilon naught sine omega T. अब आप ध्यान से देखो ये इक्वेशन ऑफ एसएचएम है कि नहीं है। तो मैं ऐसा नहीं बोल सकता हूं कि ये जो ईएमएफ है ये फ्लक्चुएट कर रहा है, ऐसा ऑसिलेट्स कर रहा है, maximum minimum maximum minimum maximum minimum, नहीं। तो अगर हम यहाँ पे <clears throat> इधर मिटा सकते हैं ना, तो अगर मैं तुमको बोलूं अगर मैं आपसे बोलूं कि बउआ एक काम कर, अगर मैं बोलूं if are को is the resistance मान ले कॉइल का, रेजिस्टेंस ऑफ कॉइल, अगर उस कॉइल का रेजिस्टेंस कितना हो जाए आर, तो करंट इन द कॉइल कितना हो जाएगा, करंट इन द कॉइल, तो आई के जगह पर एप्सिलॉन बटे आर होगा, वोल्टेज बटे रेजिस्टेंस, तो आई बराबर कितना हो जाएगा <clears throat> एप्सिलॉन नोट साइन और डिवाइडेड बटे, तो आई बराबर, या फिर मैं ऐसे लिखता हूं इसको B A omega divided by कितना आर साइन ओमेगा टी, और बी ए ओमेगा बटे आर, तो बी ए ओमेगा तो एप्सिलॉन नोट बोलते हैं। अब मैं लिखता हूं इसको एप्सिलॉन नोट डिवाइडेड बाय कितना, और यहाँ पे साइन, तो I is equal to I naught sine omega, I naught क्या है, क्या है बताओ, maximum current in the coil. तो क्या करंट भी फ्लक्चुएट करेगा? तो अगर मैं करंट का भी ग्राफ बनाऊं तो कुछ ऐसा ही बनेगा, ये आई हो गया और ये टी हो गया, और फिर से ऊपर एक लाइन किसका, ये आई नोट का, फिर एक नीचे लाइन किसका, माइनस आई नोट का, और फिर ग्राफ बनाएंगे तो ऐसा ही बनेगा, I is equal to I naught sine omega T. अब याद करिए यार आप लोग जरा मेरे बताओ मेरे को, ये कॉइल है और यही कॉइल अब क्या हो रहा है, ऐसे ऐसे घूम रहा है। तो जब कॉइल ऐसे था तो फ्लक्स सबसे फिर अपोजिट डायरेक्शन में, क्योंकि देखो अगर इधर एरिया तुम लिया है पॉजिटिव, तो अभी एरिया किधर हो गया है, निगेटिव हो गया है ना, तो एंगल माइनस में जाएगा ना, तो फिर, फिर जीरो, फिर प्लस मैक्सिमम, फिर, फिर माइनस में मैक्सिमम। समझ रहे बात को? तो करंट क्या लगेगा, करंट क्या, जीरो मैक्सिमम जीरो निगेटिव, फिर तो देखो पोलरिटी चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, एक बार ई प्लस है, एक बार फिर एक बार ई प्लस है, एक बार ई माइनस है ना। एसी जो हम लोग के घर में आता है इसमें क्या होता है, plus minus plus minus plus minus होता है, और एसी का जो ग्राफ बनता था ऐसे ही बनता था ना। तो देखिए कि प्योर जैसे ही वर्ड एसी आया और हमने ईएमएफ का इक्वेशन लिखा, फट से एसएचएम का इक्वेशन दिखाई देने लगा।
ए साइन थीटा, याद कीजिए वाई बराबर ए साइन थीटा, ए एम्पलीट्यूड था ना, amplitude is the maximum displacement. Amplitude किसको बोलते हैं? तो ये भी तो एम्पलीट्यूड है। किसका एम्पलीट्यूड है ये? ईएमएफ का। किसका एम्पलीट्यूड है? यानी ईएमएफ की मैक्सिमम वैल्यू, यानी ईएमएफ कितना से कितना तक क्या हो रहा है, फ्लक्चुएट। तो भाई इस वैल्यू से लेकर के, यानी प्लस एप्सिलॉन नोट से लेकर के इसी के बीच में ईएमएफ क्या हो रहा है। यहां पे करंट भी देखो, करंट प्लस आई नोट से क्या हो रहा है। तो हमारे घर में जो वोल्टेज हम लोग बोलते हैं ना फटसा 220 वोल्ट, या 220 वोल्ट पता है कौन सा वोल्टेज है? कौन सा? ई वाला कि ई वाला कि ई वाला? हम लोग घर में आरएमएस वैल्यू मिलता है। कौन सा वैल्यू मिलता है? अब सुन, वो एक बच्चा बोलेगा सर ये रूट निकाल, एवरेज निकाल दीजिए सर आप। तो एवरेज पता है कितना आ जाएगा? जीरो, क्योंकि प्लस और माइनस जुड़ के क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे एवरेज नहीं निकलता है, यहाँ पे निकलता है root mean square, square average, square का एवरेज निकलता है। डायरेक्ट एवरेज निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो हमें किसका एवरेज निकालना पड़ेगा? स्क्वायर का एवरेज कर देंगे फिर उसका रूट कर देंगे। तो क्यों? क्योंकि निगेटिव वाला स्क्वायर हो क्या बन जाएगा, आराम से एवरेज निकल जाएगा, और फिर उसका रूट निकाल देंगे। तो इसलिए हमारे घर में जो सप्लाई हो रहा है 220 वोल्ट, वो कौन सा वोल्टेज है? आरएमएस वोल्टेज है, रूट मीन स्क्वायर वोल्टेज। हमारे घर में जो करंट मिल रहा है कौन सा करंट है? आरएमएस करंट है, है ना। और we note बटे रूट टू होता है। आरएमएस करंट क्या होता है? We note बटे रूट टू होता है। क्लियर ना? बोलो भाई, हो गया बउआ? आए क्या इधर मिटा दें? अच्छा सुनो बालक लोग, इधर देखो, अभी मैं पढ़ाऊंगा नहीं, अभी पढ़ा, मैं बस सिर्फ बोल देता हूं, ऐसे हम लोग सब पढ़ाने वाले हैं। हमारे घर में जो वोल्टेज सप्लाई होता है कौन सा होता है? हाउस होल्ड वोल्टेज जो है ना, हाउस होल्ड जो वोल्टेज मिलता है बच्चा, वोल्टेज वो क्या मिलता है बउआ? आरएमएस वोल्टेज मिलता है। क्या मिलता है? और अगर सुनिए ध्यान से, हम लोग प्रूफ करेंगे सब, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना। जब एसी पढ़ेंगे ना, तो एसी का शुरुआतें करेंगे, average voltage, average current, instantaneous voltage, instantaneous current, तो सब। तो होता क्या है, एप्सिलॉन नोट बटा रूट टू होता है, है ना। सिमिलरली अगर तुमसे I R M S पूछे, root mean square current, RMS का मतलब, आरएमएस, आरएमएस का मतलब बताओ, रूट मीन स्क्वायर मतलब क्या करो, जो टर्म है, जो मान लो करंट का निकालना है तो करंट का पहले स्क्वायर करो, फिर उसका क्या निकालो, मीन निकालो, और फिर उसका क्या कर दो, रूट निकाल दो, बन गया क्या चीज, आरएमएस, ठीक है ना। तो हम लोग पढ़ेंगे आईआरएमएस कितना हो जाएगा बच्चा लोग, आई नोट बटा आई नोट बटे रूट टू। क्लियर है ना? बोलो भाई, कोई दिक्कत नहीं ना? है तो बताओ। नहीं। अच्छा जानते हो यहाँ पे, अच्छा चलो कोई दिक्कत नहीं, अभी नहीं जानते हैं हम लोग, है ना। एक और टर्म होता है, एक होता है पावर फैक्टर भी होता है, कॉस हाँ अभी रहने देते हैं। नहीं एक्चुअली में क्या है ना, इससे वो क्वेश्चन आ गया 2020 में, बताता हूं क्या क्वेश्चन आया था। हाँ लिख दो। अगर मैं तुमको बोलूं कि if dimension of coil, सुन रहे बात को, अगर डायमेंशन का, कॉइल का डायमेंशन है एल, एल एंड लेंथ कितना है कॉइल का, एल, विड्थ कितना है, समझ रहे हो बात को क्या बोल रहे हैं हम लोग? देखो ये ऐसे बोल रहे हैं, एल है और ये क्या है, बी है, है ना। तो बताइए मेरे को आप, तो ईएमएफ की वैल्यू कितना लिखेगा, एप्सिलॉन नोट की वैल्यू बोल, मैक्सिमम एप्सिलॉन नोट बताओ, बी ए ओमेगा, तो कितना था बी इंटू में ओमेगा रहने दे, यहाँ पे क्या लिखेगा, ये हो गया एप्सिलॉन, है ना। अगर पावर पूछेगा, मैक्सिमम पावर बोल, बी स्क्वायर बेटे यार पढ़े हो ना, ये तो जानता होगा ना, तो क्या लिखेगा यहाँ पे, बी स्क्वायर लिखिए, ओमेगा स्क्वायर लिखिए, ए स्क्वायर लिखिए, बट हम क्या लिख दीजिए। अगर तुमसे पूछे एवरेज पावर तब क्या करोगे, आए क्या आरएमएस ना, स्क्वायर बटे में, तो कितना आ जाएगा सीधे सीधे, क्या आ जाएगा, नहीं समझ में आ रहा है? एवरेज पावर, एवरेज कितना होगा, आप आरएमएस का स्क्वायर बटे में, और आरएमएस कितना होता है एप्सिलॉन बटे, तो बताओ तो इतना का स्क्वायर रूट टू का स्क्वायर, रूट टू का स्क्वायर कितना टू ना, तो एप्सिलॉन का स्क्वायर बटे में टू are. इसीलिए मैं बता रहा था, यहीं पे मैं तुमको बताना चाह रहा था कि जानते हो क्या होता है पावर जो होता है एवरेज ना, ये होता है पी मैक्स इंटू में कॉस फाई होता है।
आइए कॉस फाई को पता है क्या बोलते हैं? बोलते हैं पावर फैक्टर। क्या बोलते हैं? Power factor. और मैक्सिमम कंडीशन के लिए पावर फैक्टर जो होता है तो फाई का वैल्यू 60 डिग्री होता है। सब पढ़ेंगे ना, मैक्सिमम कंडीशन के लिए पावर फैक्टर का वैल्यू कितना होता है? 60 डिग्री होता है, ठीक है ना। तो ये हम लोग बाद में देखेंगे, अभी प्रूव करेंगे, लेकिन यहाँ से आप चाहो तो लिख सकते हो। तो देखिए 2020 में क्वेश्चन क्या आया, बोला क्या कि magnetic field is along Z axis. ये है हमारा magnetic field, magnetic field is along, और एक इलिप्स इलिप्टिकल कॉइल है। कैसा कॉइल है? इलिप्टिकल कॉइल है, और इसका एक्स और ये क्या है? वाई, और ये क्या है बताइए? तो जेड डायरेक्शन में कौन है? तो आपका सरफेस ऐसे है, तो ये इसका सेमी मेजर एक्सिस ए है और सेमी माइनर एक्सिस कौन सा है? बी है, याद है ना। तो, तो एन इलिप्स इलिप्टिकल कॉइल मैं लिखता हूं, elliptical coil is kept in कौन सा प्लेन बताओ? Z plane, X Y plane, ठीक है। हाँ, having semi major axis A and semi minor axis कितना? सेमी माइनर एक्सिस कितना? बी, ठीक है। Uniform magnetic field B is along किस डायरेक्शन में? किस डायरेक्शन में? अलोंग। तो बोला कि if ellipse is rotated by angular speed omega, then find power induced in the coil. यही क्वेश्चन था, पावर इंड्यूस्ड इन द, और पावर में भी कौन सा, यहाँ पे लिख देना एवरेज पावर लिखा हुआ था क्वेश्चन में। अब फाइंड कौन सा पावर? Average power.
तो चलिए इधर मिटा दो इधर, तो बता बउआ अब तुम लोग बताओ यार, EMF EMF in ellipse क्या हो जाएगा? EMF induced in ellipse, जल्दी बोलिए। एप्सिलॉन के जगह पर एप्सिलॉन नोट साइन, इसके जगह पर क्या लिखेगा? बी ए। कोई दिक्कत तो बताइए, नहीं ना? तो एवरेज पावर बताओ, पी एवरेज का फॉर्मूला बोल, पी एवरेज का फॉर्मूला आए, अब सही है। तो बताओ ई आर एम एस का अब बटा में आर ना, रेजिस्टेंस कॉइल का, इसका रेजिस्टेंस आर दिया हुआ है, रेजिस्टेंस कितना दिया हुआ है? आर। तो क्या लिखेगा यहाँ पे? एप्सिलॉन आर एम एस, तो एप्सिलॉन नोट का स्क्वायर बटा में टू आर, बोलिए। तो ये हो गया हमारा। एप्सिलॉन नोट के जगह पर क्या लिखेंगे? हो जाएगा, यही आंसर हो जाएगा पी एवरेज। नहीं समझ में आया? हाँ ये तो अच्छा काम है, नहीं समझ में आना। खड़े हो जाइए अब, आप बोलिए समझ में क्या नहीं आया? ये लगाए हुए आए, इसके पहले जो पढ़ाई वो भी समझ में नहीं आया होगा। क्वेश्चन क्या यही समझ में नहीं आया? आए क्वेश्चन क्या कह रहा है यही समझ में नहीं आया है। क्या कह रहा है क्वेश्चन जी? किसको किसको समझ में आया भाई क्वेश्चन क्या कह रहा है? किसी को समझ में नहीं आया तो हम बेकार पढ़ा रहे हैं। मतलब कि एक इलिप्टिकल कॉइल है इस तरह से, इलिप्स टाइप का, सर्कुलर नहीं है, रेक्टेंगुलर नहीं है, कुछ होगा इलिप्टिकल कॉइल। ये कौन सा प्लेन में है? एक्स वाई प्लेन में है। इसका सेमी मेजर एक्सिस बी दिया हुआ है, सेमी मेजर एक्सिस ए है और सेमी माइनर एक्सिस इलिप्स तो जानता है ना। हाँ, अब ये ऐसा रखा हुआ है और इसके जेड एक्सिस की तरफ क्या जा रहा है? मैग्नेटिक, और बोल रहा है कि ये अब एक्सिस ऐसे रोटेट कर रहा है इलिप्स।
तो एवरेज पावर कितना इंड्यूस्ड करेगा? तो ये कॉइल घूम रहा है ना जी, तो इसका एंगल क्या हो रहा होगा? अब घूमने का स्पीड भी दिया है, कितना स्पीड से घूम रहा है लिखा हुआ है, रोटेटेड बाय एंगुलर स्पीड कितना, ओमेगा। तो भाई अभी कोई भी कॉइल घूमे, रेक्टेंगुलर हो, सर्कुलर हो, रेक्टेंगुलर है ना, इलिप्टिकल हो, स्क्वायर हो, ईएमएफ इंड्यूस्ड होता कितना है? होता है इतना कि नहीं होता है? और ये एप्सिलॉन नोट की वैल्यू कितनी होती है? बी ए। तो पावर एवरेज पूछ रहा था तुमसे क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में पूछा कि then find average power induced in the coil. तो कैसे निकालेंगे एवरेज पावर बताइए मेरे को आप। तो पी एवरेज का फॉर्मूला ई आर एम एस का स्क्वायर बटे में ना बी स्क्वायर बटे आर होता है, है ना हो। आर एम एस वोल्टेज कैसे निकलता है? मैक्सिमम वोल्टेज बटे रूट टू का, तो स्क्वायर करेंगे तो रूट टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा? या डायरेक्ट फॉर्मूला लगा दीजिए एवरेज पावर का, कितना पढ़ाए अभी अभी पढ़ाए हैं, मैक्सिमम ई एम एफ बटे में टू are अभी पढ़ाए हैं तो लगा दिए। ई एम एफ कितना होता है? B square A square omega square बटे में टू are. क्या समझ नहीं समझ में आया? आए अभी भी नहीं आया समझ में? अच्छा अच्छा, और किसी को बउआ बैठ जाइए, बैठ जाइए। और किसी को हो? सेमी मेजर और माइनर कहने का मतलब क्या सर? हमको ही पता नहीं सर। एरिया निकालने के लिए है सेमी मेजर माइनर, एरिया की जगह पर लिख सकते हो ए बी, नहीं हो सेमी मेजर और एरिया की जगह पर क्या लिख सकते हो? ए बी। तो लिख दीजिए कितना आ जाएगा बताइए, बी स्क्वायर ए स्क्वायर फिर बी स्क्वायर फिर ओमेगा स्क्वायर और नीचे में टू are, ये हो गया। हालांकि इलिप्स का एरिया कितना होता है वही हम पूछने सोचे कि बोला नहीं कोई कोई। <clears throat> हाँ बोलो कितना होता है? पढ़ाए हैं, अब कहाँ पढ़ाए हैं हमको याद है, किसमें? ग्रेविटेशन में, इसलिए हमको तो बताइए, अब पिटा जाइएगा फालतू में, याद ही नहीं रखते हैं आप लोग कुछ। कितना था? पाई इंटू ए बी। हाँ जी, पाई भी आएगा, बिल्कुल आएगा पाई, लेकिन ऑप्शन में पाई नहीं था, अब नेग्लेक्ट कर दिया होगा भाई, किसी ऑप्शन में पाई नहीं था तो अपने मन से लोगे नहीं ना, कि ले लोगे?
एडी करंट, एडी करंट, इसको एक और नाम से जानते हैं, फोकल्ट करंट भी बोलते हैं, है ना। बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत पहले पुराने जमाना में ये बड़ा बिग, बिग लॉस माना जाता था। चलिए कोई बात नहीं है। तो मैं आपसे जो ये, इसको पढ़ाने के लिए जो मैं आपसे पूछ रहा हूं उसका कुछ मुझे जवाब दीजिएगा। ये जो पंखा जो घूम रहा है इसके कॉइल को देखे हैं? आए तो देखिएगा ध्यान से कॉइल को, तो मैं बताता हूं इसको, इसको टॉप व्यू देखो, टॉप व्यू देखोगे ना फैन का कॉइल का, तो ऐसा दिखेगा तुमको। और इसमें बहुत सारे ऐसे होल रहेंगे, और इसी के अंदर क्या लपेटा रहता है इसमें, ऐसे रहता है, बोल नहीं रहता है, ढेर सारा उसमें होल रहेगा, छेद छेद रहेगा नहीं, और उसी के अंदर क्या लपेटा रहेगा ऐसे ऐसे, फिर इसके बगल में फिर, फिर उसके बगल में फिर नहीं रहता है, ढेर जगह रहेगा यार, तीन चार जगह रहता है। और बढ़िया पंखा लेगा जरी तो और ज्यादा रहेगा, कम पंखा ज-, लेगा तुम, अब बारह सौ में तुम जो होता है सोचता है कि हम पूरा बढ़िया पंखा ले लें, तो उसमें उतना तो नहीं रहेगा। और खरीदेगा तीन हजार का पंखा तो उसमें कॉइल बढ़िया से नहीं रहेगा। देखिए ये तो ये हो गया। एक चीज और समझिए, इसको जब इधर से देखिएगा ना तो ऐसा दिखेगा तुमको, इसकी कुछ थिकनेस रहती है, जिसमें कॉइल बंधल रहता है ना उसकी कुछ थिकनेस होती है, होती है। और थिकनेस ये सिंगल लोहा का नहीं रहता है, पत्ता पत्ता पतला पतला सीट रहता है। जैसे, हाँ, जैसे कि अगर मैं बोलूं कॉपी देना, लो, अगर इसको देखें हम तो इस एक पन्ना को एक शीट मान ले, तो ऐसा शीट एक दो तीन चार ढेर सारा इतना मोटा हो गया कि नहीं हो गया। और इसी को गोल जैसा क्या करेंगे, ऐसे में छेद बना देंगे और इसी में कॉइल से लपेटा रहता है। देखा है ऐसा होता है कि नहीं होता है? नहीं देखा है तो लोग तो बताओ मेरे को, मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि इतना मोटा लोहा सिंगले का ही नहीं, इतना मोटा चदरे को ही नहीं काट के क्यों नहीं बना दिया गया? लॉजिक समझ रहे हैं बात को, मेरा कहने का मतलब?
है ना। मेरा लॉजिक समझ रहे हो बात को, क्या बोलना चाह रहे हैं हम, कि इतना मोटा अगर इसका रोटर है जिसको, जिसमें कॉइल क्या करना है, बांधना है, तो पूरा ये इतना मोटा लोहा का ही क्यों नहीं काट, इतना मोटा लोहा अवेलेबल है कि नहीं, चदरा है ना जी, मोटा मोटा देखो ब्रिज में कितना मोटा मोटा शीट होता है, तो उसको ही इतना मोटा काट करके क्यों नहीं बना दिया गया। दूसरा चीज है ना, ये तो ये हो गया। दूसरा चीज, ट्रांसफार्मर देखे हो, रेडियो डियो का ट्रांसफार्मर देखा होगा तुम। ट्रांसफार्मर में क्या देखेगा कि ऐसा एक सीट होता है, ऐसा सीट होता है, अब फिर एगो नीचे में ऐसा सीट होगा, रहता है ना। आए ये पतला पतला एकदम होता है, इस, इस कूट के इतना मोटा मोटा होता है नहीं। और क्या होता है, ये दोनों को आपस में सटा दो ऐसे तो ऐसा बन जाएगा। बीच में ये क्या है, दोनों ज्वाइंट है, और इसी के अंदर क्या बहाना रहेगा ऐसे ऐसे। देखे हो कि नहीं देखे हो बताओ, अगर देखे हो तो बताओ। और ये जो है ना, ये भी इतना मोटा हो जाता है नहीं, अच्छा खासा मोटा रहता है। तो क्या होता है, एक चदरा के ऊपर दूसरा, दूसरा के ऊपर तीसरा, तीसरा के ऊपर चौथा, चौथा पांचवा, नहीं, जैसे रोटी नहीं, रोटी नहीं सरियाते, एक पे दूसरा रोटी, दूसरे पे तीसरा, तीसरा, तो मोटा हो जाता है ना, उसी तरह से पूरा मोटा हो जाता है। और उसमें पूरा कॉइल से क्या करते हैं, बांधते हैं। तो फिर से मेरा लॉजिक वही है कि एक पूरा इतना मोटा काहे नहीं लेकर के ही एक, एक के लोहा का क्यों नहीं उसमें बांध दिए, समझ में आया आपको? तो इसका जवाब मिलेगा कहां पे, एडी करंट या फिर फोकल करंट में, ठीक है ना, समझ में आ गया ना। तो जब इसको आप देखिएगा इसको, तो आपको ऐसा दिखाई देगा। कई गो सीट है इसमें, ढेर सारा है ना, पतला पतला सीट, इतना मोटा बन गया है ना, इसी के ऊपर क्या लपेट दिया गया है, कॉइल। तो ऐसा नहीं बना सकते थे, एक के को लिए इतना मोटा लोहा रॉड ऐसे, ऐसी के ऊपर क्या लपेट दिए, कॉइल, और मजबूत भी हो जाएगा। नहीं तो क्यों नहीं होता है, ठीक है ना, इसको हम लोग समझते हैं। तो इसको समझने के लिए फिर से एक डायग्राम बनाते हैं, ठीक है। ये सब लिखना है नहीं, लेकिन लिखना तो पड़ेगा, अभी नहीं तो अभी थोड़ा देर के बाद, है ना, तो फिर से मुझे बनाना पड़ेगा मेहनत करके। तो आप लोग बना लो एगो पेज पे, आने तो रहने दो, छोड़ो रहने दो इसको, आए बस उधर उसको नहीं मिटाते। इधर देखो सब लोग, क्या करना है मुझे बताइए। ये कौन सा पोल है और ये कौन सा पोल है? तो इधर की तरफ क्या आ रहा है? इसमें क्या किए हम, एक कंडक्टर को लिए, मेटल का प्लेट लिए है। क्या है ये? ये मेटल प्लेट है, इसको ऑक्सीलेट करवा रहे हैं, समझ रहे हैं ना बात को? ये क्या हो रहा है? ऑक्सीलेट्स हो रहा है। तो क्या हो रहा होगा, जोरों सोचो जरा, ये कॉपी है और हमारा इधर भी एगो नॉर्थ पोल है, इस तरफ कौन सा पोल है? तो नॉर्थ से साउथ की तरफ क्या जा रहा है, और ये बीच में कॉपी ऐसे ऐसे हो रहा है। तो सोचिए जरा, इस कॉपी से फ्लक्स क्या हो रहा होगा, चेंज हो रहा होगा ना। अभी अभी फ्लक्स क्या है, ज्यादा क्या हो रहा है, कितना हो गया फ्लक्स, फिर बढ़ना शुरू हो गया, फिर फिर नहीं, यानी इस, इस पूरा प्लेट से फ्लक्स बार बार क्या हो रहा है। तो मैंने तुमसे बोला कि अगर बताइए, लेट अ मेटालिक प्लेट है ना इज रिवॉल्व, ये हमने किया है ऑक्सीलेट्स है ना, in uniform magnetic field, uniform magnetic field, ठीक है, due to which flux through plate changes with time. हाँ या ना? इस प्लेट के थ्रू फ्लक्स क्या हो रहा है, है ना, due to change in flux, due to rate of change of flux, Due to rate of change of flux क्या होगा इसमें? EMF is induced in the plate. कौन सा प्लेट? मेटल। मेटल प्लेट में क्या इंड्यूस्ड हो गया? ईएमएफ। और जहां भी ईएमएफ है तो मेटल के अंदर तो इलेक्ट्रॉन है ही ना मौजूद, सारा इलेक्ट्रॉन क्या करना शुरू कर देगा? तो the induced EMF in the metal plate produces eddy current loop in the plate, या ऐसे एडी करंट लूप, ठीक है, which ultimately according to Joule's heating effect. अब इसके अंदर फ्लक्स चेंज होने के कारण ईएमएफ इंड्यूस्ड हुआ और उस ईएमएफ के कारण इसका अपने अंदर ही एगो लूप बन गया। क्या चीज का? क्या चीज का लूप बन गया? करंट का लूप बन गया। किसके अंदर बन गया? उस प्लेट के अंदर। और ये लूप क्या करने लगा? हीट प्रोड्यूस करने लगा। क्या प्रोड्यूस करने लगा? हीट प्रोड्यूस करने लगा। तो मेटल प्लेट क्या हो जाएगा? गर्म हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? और गर्म होना क्या है? हीट का लॉस है कि नहीं है? अब सोचिए जरा कि अगर ये प्लेट का थिकनेस ज्यादा होता तो और ज्यादा लूप बनता उसके अंदर, स्ट्रांग लूप बनता कि नहीं बनता? क्योंकि अगर प्लेट का थिकनेस ज्यादा है तो रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, तो करंट की वैल्यू क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी, है ना? तो जब करंट की वैल्यू बढ़ जाएगी तो स्ट्रांग लूप क्रिएट होगा, तो हीट भी क्या होगा? ज्यादा प्रोड्यूस होगा। तो हो सकता है कि कॉइल को क्या करे, गला भी दे, इतना ज्यादा हीट प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है। अब मुझे इसी हीट को क्या करना था? कम करना था। तो एक सिंगल मोटा लोहा लेने के बजाय हमने क्या किया, अलग-अलग लेमिनेटेड शीट लिया। क्या लिया? ये हमारा लेमिनेटेड शीट है, तो हर एक शीट का थिकनेस क्या है, बहुत ही, तो इस हर एक, हर एक शीट में अलग-अलग आप एडी करंट प्रोड्यूस होगा, और चूँकि उसका थिकनेस बहुत कम है तो एडी करंट की वैल्यू भी क्या रहेगी, कम रहेगी, तो हीट का प्रोडक्शन भी क्या होगा। अगर इस पंखा का कॉइल बांधने वाला रोटर जो है, जो घूम रहा है, जिसके अंदर कॉइल क्या है, अगर इतना मोटा वो है, अगर इसको देखा जाए तो ऐसा आप सोच सकते हो, अगर ये सिंगल मेटल बना दिया जाए तो इसके अंदर लूप करंट इतना स्ट्रांग हो जाएगा कि बहुत भयंकर हीट क्या करना शुरू कर देगा। तो अगर दो चार पांच घंटा पंखा चल गया तो फ्लक्स तो कंटिन्यू चेंज हो ही रहा है, तो गल करके क्या हो जाएगा, वो नीचे गिर जाएगा। नहीं, इतना ज्यादा हीट प्रोड्यूस, हम चाहते हैं कि वो हीट प्रोड्यूस मतलब कौन सा करंट प्रोड्यूस नहीं हो, कौन सा करंट प्रोड्यूस नहीं हो, एडी करंट। कौन सा करंट प्रोड्यूस नहीं हो, एडी करंट। या एडी करंट का और क्या नाम है, फॉकल्ट करंट। उतना प्रोड्यूस होगा तो होगा ही, उसको तो आप नेग्लेक्ट कर नहीं सकते हैं, लेकिन आप चाहेंगे कि उसके वैल्यू जितना कम से यानी वीक हो, तो हमने क्या किया, उस पूरे थिकनेस वाले डिस्क को पतला पतला शीट में डिवाइड कर दिया और हर एक शीट में अलग-अलग प्रोड्यूस होगा। यानी कि जो आदमी इकट्ठा होके काम कर रहा था उसको हमने अलग-अलग पोर्शन में क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, तो सबका ताकत क्या हो गया, घट गया कि बढ़ गया, घट नहीं गया। अरे इसका थिकनेस ही नहीं है तो लूप बनेगा भी तो बनेगा, कितना स्ट्रांग बनेगा। और हर एक लूप को एक दूसरे से कोई मतलब, क्योंकि कैसा, कैसा शीट है तो एक दूसरे का कनेक्शन ही नहीं है, दोनों के बीच में क्या लगा हुआ है, इंसुलेटर लगा हुआ है। नहीं तो भाई एक लूप दूसरे को सपोर्ट करेगा नहीं ना, और जब नहीं करेगा तो उसका अलग-अलग, अलग-अलग कोई काम करता है तो उसका वैल्यू क्या होता है, कम होता है ना। तो इसीलिए हम लोग किसी भी, चाहे तो स्टार्टर का कॉइल हो, फैन का कॉइल हो, ट्रांसफार्मर का कॉइल हो, कहीं भी कॉइलिंग अगर करते हैं तो जो उसका जो सीट यूज किया जाता है वो क्या होता है, लेमिनेटेड होता है और पतला पतला थिन सीट को जोड़ करके बनाया जाता है, ना कि सिंगल बॉडी बनाया जाता है। क्लियर? तो एडी करंट का डेफिनेशन समझिए पहले। जब किसी भी शीट से, किसी भी मेटल से अगर फ्लक्स चेंज होगा तो मेटल के अंदर एक close loop of current induced होगा, and that close loop of current is known as eddy current, which ultimately produces magnet, sorry, mag-, heating effect in the plate, in the coil, in the lo-, iron, कुछ आप बॉडी ले लीजिए। क्लियर? तो उसको उतार लीजिए आप। बोलिए।
वायर भी लेमिनेटेड रहता है, नहीं तो सब शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, उड़ फुड़ जाएगा सब। नहीं बोलिए। <clears throat> तो पहले फिगर नहीं बना रहे हैं ना आप लोग, तो बनाइए भी नहीं अभी। अभी आपको डेफिनेशन लिखना है, किसका? एडी करंट का। ये, ये फिगर बनाइए, डेफिनेशन लिखिए, ये बाद में समझाएँगे अभी क्यों बनाए हैं। ये बना लीजिए। सोलेनॉइड देखे हैं ना? आए देखिए तो ये सोलेनॉइड है, मान लीजिए इसमें करंट जा रहा है कितना, और ये करंट तुम्हारा आई किसका फंक्शन है? टाइम का। तो करंट कांस्टेंट है तो क्या हो रहा होगा? तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा ना। बोल, ये जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहा है कॉइल के अंदर, ये फिक्स है कि वेरी कर रहा है? आए फिक्स है तो वेरी करेगा ना सर। ये मैग्नेटिक फील्ड भी फंक्शन होगा, किसका फंक्शन होगा? क्यों? क्योंकि ये करंट ही किसका फंक्शन है। अब सोचिए जरा, मैं क्या कर रहा हूं कि इस वाला कॉइल के अंदर एक सॉलिड कोर ऐड कर दे रहा हूं। ये क्या है बताइए? सॉलिड कोर है। और इसको हम क्या किए हैं, ऊपर लिख देते हैं थोड़ा सा, सॉलिड कोर है ना, प्लेस्ड इन कॉइल या सोलेनॉइड। अब इस कॉइल के बीच में क्या लगा दी, क्या रख दिया तुमने? मेटल का कोर रख दिया ना सॉलिड। अब कॉइल ऐसा है, इसके ऊपर से ऐसे कॉइल ऐसे है, अब बताइए आप लोग, ये सारा का सारा मैग्नेटिक फील्ड इस कॉइल के क्रॉस सेक्शन से पास करके जाएगा कि नहीं जाएगा? और ये मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है कि बदल रहा है? तो अगर इस मैग्नेटिक फील्ड को हम इस कॉइल के एरिया से क्या कर दें, मल्टीप्लाई कर दें, तो क्या चीज का वैल्यू देगा? देगा फ्लक्स। और फ्लक्स फिक्स है कि बदल रहा है? क्योंकि बी बदल रहा है तो फ्लक्स भी क्या होगा? तो सोचो कि इस कॉइल के क्रॉस सेक्शन अगर देखा जाए हर जगह क्या प्रोड्यूस हो जाएगा, इसे एडी करंट नहीं बन जाएगा? इसके अंदर क्या बन जाएगा? ये एडी करंट बन जाएगा। और ये जो एडी करंट है, एडी करंट लूप बन जाएगा। आए, तो ये कॉइल को क्या करना शुरू कर देगा? हीट करना शुरू कर देगा, गर्म करना शुरू कर देगा। तो हो सकता है कि वो कॉइल उसके अंदर में क्या बन जाए, पिघल जाए। नहीं तो बड़े-बड़े इंडस्ट्री में लोहा को अगर पिघलाना होता है तो इंडक्शन के थ्रू, इंडक्शन फर्नेस बोलते हैं, तो मैग्नेटिक इंडक्शन के थ्रू उस लोहा को क्या कर सकते हैं आप, पिघला सकते हैं। कब? जब उसमें आप मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करेंगे तो अपने आप एडी करंट प्रोड्यूस होगा और उस एडी करंट के अंदर से हीट के जनरेशन शुरू होगा। और धीरे धीरे लोहा क्या शुरू हो जाएगा, गरम। आप सिंपल सा एग्जांपल रखो, इंडक्शन चूल्हा जो आज के जमाना में सबसे फेमस है, नहीं इंडक्शन चूल्हा। तो इंडक्शन चूल्हा क्या है? तुम्हारा हीट कैसे प्रोड्यूस हो रहा है? इंडक्शन मेथड से ही तो हो रहा है। अरे हो रहा है ना इंडक्शन चूल्हा काम, आपका करंट दे रहे हैं कि नहीं? तो वहां पे वही लॉजिक काम कर रहा है। इंडक्शन फर्नेस, जहां इलेक्ट्रिक, जहां पे करंट से सब क्या करते हैं, पिघलाता है सबको, हीट इतना अमाउंट ऑफ हीट जनरेट कर देता है कि वैसा ही क्या हो जाता है। हाँ, तो इंडक्शन हीटर का नाम तुम लोग सुना होगा, माइक्रोवेव इंडक्शन हीटर है। उतारिए, ये तो तुम जान गया कि एडी करंट होता क्या है, क्लियर है ना? ये भी पता चल गया कि हम लोग अब कोई सिंगल एक सॉलिड बॉडी कभी भी यूज नहीं करेंगे, नहीं तो कैसा यूज करेंगे, पतला पतला शीट को जोड़ करके यूज करेंगे, ताकि हर एक में अपना अपना एडी करंट होगा, इसका खुद का एडी करंट होगा, इसका, इसका बगल में जो आएगा उसका खुद का एडी करंट होगा, और सभी का एडी करंट जो अपना होगा वो क्या होगा, कमजोर होगा, तो वो ज्यादा हीट प्रोड्यूस। हाँ, नहीं तो पंखा बारह घंटा चलाएगा ना जिस दिन, उस दिन पंखा नीचे लटक के गिर जाएगा।
हाँ सर, गरम तो हीट तो प्रोड्यूस होबे करता है ना, लेकिन इतना ज्यादा हो जाएगा तो लिखेगा, है ना, वही रूल को फॉलो करेगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ और इंड्यूस्ड करंट का रूल को। लेंज लॉ जी, अरे डायरेक्शन ऑफ एडी करंट किसको फॉलो करेगा? लेंज लॉ। पढ़ाएँ लेंज लॉ। चल तो लिख, to avoid, to avoid heat loss, है ना, टू अवॉइड हीट लॉस, है ना, in core metal solid, in core metal solid, to avoid heat loss in core metal solid we use multiple thin sheet, multiple, हाँ, विथ डिफरेंट, है ना, विथ डिफरेंट शेप्स, है ना, टू फॉर्म, um, है ना, कोर, टू फॉर्म कोर। ठीक है बउआ, अब देखिए, the eddy current in each laminated sheet will be very strong कि वेरी वीक? हाँ, तो द एडी ऐसा नहीं होगा कि एडी करंट प्रोड्यूस नहीं होगा, वो तो होबे करेगा नहीं, लेकिन सभी से सीट में अलग अलग हो रहा है नहीं, ये कॉपी का ढेर सारा पन्ना है, हर एक पन्ना का अलग अलग एडी करंट है और एक पन्ना दूसरे को सपोर्ट, तो कोई फायदा नहीं है। वही पूरा पन्ना एक साथ मिल जाता तब भयंकर बवाल मचाता कि नहीं मचाता? तो देखिए, the eddy current produced in individual sheet, metal sheet Is very weak, है ना जी, and do not produces and reduces the loss of power, है ना, in heating effect. Heating effect के कारण जो पावर लॉस हो रहा था, अब वो पावर लॉस ज्यादा होगा कि नहीं होगा? आए तो अब ये फोटुआ बना लीजिएगा, बना लीजिएगा ना। ऐसा रहता है बाबू हो, ढेर सारा शीट एक साथ क्या क्या रहेगा, जोड़ा रहेगा और सभी में ऐसे कॉइलिंग किया रहेगा। हर एक का अपना एडी करंट होगा, जिसका अमाउंट, जिसका ताकत बहुत ही, और एक दूसरे से सब लेमिनेटेड है।